इंदी वर्ण वाला में हमारा जो पहला खंड बनता है, वो क्या बनता है? स्वर का बनता है, पिसका बनता है? स्वर अब ये स्वर कितने और कैसे होते हैं? जैसा कि अभी हमने आपको बताया स्वर कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं अब इनका विभाजन कैच होता है और ये वर्ण कौन कौन से हैं तो इनको सबसे पहले हम सभी वर्ण लिख लेते हैं जैसे आ आ ई ई उ री ए आए ओ आओ ये कितने वर्ण हो गए ग्यारह वर्ण हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नव, दस, और ग्यारह अब इसको री को भी हम तोड़ा ऊपर ही लिख लेते हैं चलिए री अब क्या होता है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि री ऐसा वर्ण है जो अकेडा लिखा हुआ है बाकी सब कैसे हैं डबल डबल आप रितियों में हैं तो इन पर अभी मत दिल कर रहे हैं सबसे पहले को इन्हें देखते हैं यह क्या है यह आपके वह वर्ण है जो मूल वर्ण कहलाते हैं मूल स्वर कहलाते हैं मूलसवर और संयुक्तसवर, इन्हें सबसे परज़े दो भावों में विवाजित किया जाता है, कांटरों से मूलसवर और संयुक्तसवर, अब कुछ विद्वान क्या कहते हैं, इन्हें भी मूलसवर के अंतरकत मानते हैं, ठीक है, लेकिन जो की गलत है, मूलसवर ये नहीं है मूल पर आपके बनते हैं चार, आ, ए, उ और री आ का जो दीरगर रूप है, वो है आ, ए का दीरगर रूप ए उ का दीरगर रूप उ तो इसलिए ये मूल नहीं है ये इनकी ही दीर का आवरिति है मूल नहीं है ये इसलिए संस्क्रट बुellsाब में जाता है थे ही ओपकल अब क्या होता है पना यहां कर लृह कि वर्ण होता है आपका संस्कृilt भूर्ण किया जाता है जब कि ल्डे वरण हिंदी ही में प्रयोगा ही नहीं करते हैं रिका प्रेएं करते हैं लेकि इसका देर्खराण यह पार है अब बात आती है सए्युक्तृ मर्ण की है यह मुल जो यहाँ पर किया जाता उन्हें क्या कहा जाता है संयुक्त तस्वर कहा जाता है और संयुक्त के अंतरगात सबसे पहले क्या है अ लिखा है तद पश्छात कौंसा वड़न है यह है तो आ और E को तो इस तरह से यह आपके चार कैसे वर्ण हो गए यह चार क्या कहलाते हैं सsil्यृक्त वर्ण कहलाते हैं अब चर्चा करते हैं कि इनका उच्छान इस्तान क्या है खुड़ा सा देख लेते है तो इनको आप करमसी लिछेते हैं उच्छाने इस्तान को समझने करिए यहां पर खुड़ा सा के वर्ण हमारा था आपाउचन अपाउचन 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 पर में उत्पत्ति होती है। उसका उच्छाण॥तान kaç हो जाएगा? इसका मतलब इन दोनों का उच्छन॥तान कंत तालू हो जाएगा कि भास समझपा रहे हो? भाई आ और के विविल आ है तो कंत और तालू के मिलने से बनाये हो न? बात समझ में आ गई इसलिए इनके दो दो जगे से उचानिस्थान भी माने जाते हैं अब इनका आधार क्या होता है इनको मात्रा की आधार पर और जिव्या की आधार पर कुछ आधारों पर इनका विवाजन और भी किया गया है हो काई से थोड़ा शाउह देखते हैं कि सबसेब्के मांतरा के आदार पर इनका विबाजन मांतरा के आदार कितने भागों में किया गया है work तीन वागों में किया गया है वो काण काण से है रिश्व दीरग और फ्लूतु क्या है थीक है तो तो र्च वे मातराईं टैलाती है जिनका मान क्या होता है जिनका मान एक होता है अर्था जिनको हम क्या कहते है जिसमें बच्छों पढ़ाते हैं उसमें क्या कहते है चोटा आ, बड़ा आ, चोटी ए, ऐसे तो कहते हैं तो चोटा आ का मतलब क्या हुआ ये कैसा है रश्य है दिर्ग का मतलब बड़ा तो बड़ा आ कहां आएगा दिर्ग में आएगा चोटी उसी तरह से छोटा उ बड़ा उ री का बड़ा रूप है ही नहीं अब ए क्या है दो से मिलकर बड़ा आई ना तो इसलिए क्या सको मना जाता है यह बात ना जाता जाहिए ए और आय, मात्रा ही बदल गई, ध्वनी बदल गई ना, ये ए, ये आय, ये ओ, ये ओ, तो ये ध्वनी ही बदल नहीं है, तो इसका मतलब यहां पर छोटा बड़ा वाली कोई बात नहीं है, चुंकि दो वर्णों से मिलकर बनाए, इसलिए है स्वाभावी करूप से क होता है, फ्लुत केवल मात्रा होती है, फ्लुत वर्ण नहीं होकर क्या होती है, केवल, केवल मात्रा होती है, चुल देखते हैं कैसे ये मात्रा होती है, कावे शास्त्र के अंतरगत, जिस समय पर इनकी गणना की जाती है, कावे शास्त्र के अंतरगत, जब इनकी क्या की जा क्या आ जाता है छुtal टैटा यह को जाता है ऑजिता का जाता और 防पको प्लुटव स्ट स्पार है कि वो कैसे तला है से लगु फिलूटव और इह हो रहर जम्रीनला कि जटता है यहां एक होता है फिलुका मन प्लुथ का मन गास पस्टान今天 इसका जो जो चिंड होता है वह सर्स है घंडे की समान होता है और गुरु का अबाग्रा चिंड के जैसा होता है और पिलोटु का ये ई के समान होता है ठीक है अब इनको कैसे समझा जाए कि हराशो देल अव प्लूत को उचारण क्या धार पर भाई प्लूत को मैंने अभी तक पूरी तरह से विवा परिवाशित नहीं किया है तो हराशो वह वरल होते हैं जिनको उचारण करने में एक सेकंड का समय लगे अथवा एक वार पलक जपकाने में जितना समय लगता है उतना समय लगे जैसे आ और बड़े पा जितना समय दो वार पलक जपकाने में लगे अथवा दो सेकंड का समय जैसे आ और प्लुत का मतलब क्या होता है तीन बार पलच जपकाने में जितना समय लगे उतना क्या होता है प्लुत होता है जैसे कहा जाता है हे राम तो यह क्या है यह प्लुत का मतलब होता है उसको इतना खीज कर बूलना अब प्लुत प्राया कहां प्रयोग किया जाता है संबोधन म वह प्रेया क्या जाता है यह संबोधन आत्मध्वनी होती है जहां पर कभी दर्थ के कारण अत्यदिक डुख के कारण अत्यदिक हर्श के कारण जब हम किसी बात को दीर्ग रूप में कहते तो तो उच्चारण क्या जैसे जैसे कहा हे तो जब हमने तो यह दिर्ग नहीं इह ह मिर और कहें हे तो यह क्या हो गया दिर्ग विध्य होती है जब आखों के बर आ कायते हैं तो रेश्व उच्छान्ड की बिदिकों ही बढ़ा दिया तो क्या हो गया और जब और अधिक बढ़ा दिया तो क्या हो गया है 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 भी व्लगवाँ बात है है